दो बेटे दान के रूप में परमेश्वर ने हमें दिए। बड़ा बेटे का नाम एरोन है और छोटे बेटे का नाम ऑस्टिन है। एरोन 22 साल का है, ऑस्टिन 13 साल का है। आप लोग उनके लिए भी प्रार्थना कीजिए कि परमेश्वर के अनुग्रह में वो आगे बढ़ सकें। मेरी माँ मेरे साथ रहती हैं, वो बहुत प्रार्थना करने वाली एक माँ है और उनकी प्रार्थनाओं के ही कारण हम लोग यहाँ तक इस सेवकाई में आगे बढ़ पाए हैं। प्रेज द लॉर्ड सो हम वापस आ जाते हैं, समय को अधिक ना व्यतीत करते हुए हम वापस वचनों में आ जाते हैं। कल अगर याद होगा नोटबुक और पेंसिल या पेन कहाँ है दिखाइए मुझे। हाँ, मुझे बेवकूफ तो नहीं बना रहे ना, क्योंकि जूम में दिखता तो है नहीं। <laughs> प्रेज द लॉर्ड या जरूर रखिएगा प्लीज। मैं इसलिए कहता हूँ क्योंकि वो लिखना हमारे लिए लाभदायक है। You know, परमेश्वर भी लिखते थे, पता है आपको? मलाकी तीन के सोलह में लिखा है, परमेश्वर का भय मानने वालों ने आपस में बातें की और परमेश्वर उन्हें ध्यान से सुनता था। सुनता सिर्फ नहीं, अपने स्मरण के लिए उसे लिख भी लेता था। इसका मतलब यह नहीं है कि परमेश्वर की मेमोरी लॉस है या उसको यादाश्त की कमी है, लेकिन लिखना अच्छी बात है। ओके, सो कल हम पढ़ रहे थे कि पौलुस की जो प्रार्थना, मैंने आज आपको कहा था, कल कहा था, दो प्रार्थनाओं को हम देखेंगे, एक पहले अध्याय की प्रार्थना, एक तीसरे अध्याय की प्रार्थना। आप में से कुछ लोगों ने वो दोनों प्रार्थनाओं को पढ़ा है? पढ़ा है तो एक बार हाथ उठा के दिखा दीजिए। आ, एक हाथ मुझे दिखाई दिया, दो हाथ दिखाई दिए, तीन हाथ दिखाई दिए, चार हाथ, पाँच हाथ दिखाई दिए। ओके, प्रेज द लॉर्ड. जिन्होंने पढ़ा है उनके लिए प्रभु को बहुत बहुत धन्यवाद। जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनके लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद। वो भी, क्योंकि मुझे आशा है वो बाद में पढ़ेंगे, शायद बिजी रहे होंगे, व्यस्त होंगे, इसलिए नहीं पढ़ पाए, तो आप जरूर उस प्रार्थना को पढ़िए। और आप नहीं पढ़ेंगे तो मैं आपको आज पढ़ा दूँगा। ओके ओके, सो पौलुस ने प्रार्थना किया चार बातों के लिए। एक, तुम परमेश्वर को जानो, सत्रह वचन में। दूसरा, तुम उसकी बुलाहट को जानो, उसी अठारह वचन उसके पहले भाग में। तीसरा, तुम उसकी सामर्थ को जानो, अठारह वचन में। और उन्नीस से तेईस में तुम उसकी रिचेस, जो धन उसने तुम्हें दिया है, उसको पहचानो। तो मैंने पहली बात आपको बता दिया था, परमेश्वर को जानना मनुष्यों को जानने से उत्तम है, आसान है परमेश्वर को जानना। और कल हमने कई सारी बातें उसके बारे में हमने देखा था, इसलिए हम आ, उसमें मैं नहीं जाऊँगा। लेकिन एक प्रश्न ये आता है कि परमेश्वर को हम कैसे जान सकते हैं। कल भी मैंने इस बात को बताया था, हम परमेश्वर को सबसे अच्छी तरह से परमेश्वर के वचन के द्वारा जान सकते हैं।
वचन के द्वारा, क्योंकि वचन में परमेश्वर अपने आप को प्रकट करता है। आ, मुझे याद है मैंने एक व्हाट्सएप देखा था, एक व्यक्ति बहुत प्रार्थना कर रहा था प्रभु से, प्रभु मुझसे बात करो, प्रभु मुझसे बात करो, प्रभु मुझसे बात करो। जब बहुत समय प्रार्थना करते हुए हो गया तो एक दिन परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया। और दर्शन क्या था? उन्होंने स्वर्ग से एक हाथ देखा जिसमें एक पवित्र शास्त्र बाइबल ऐसे रखे हुए थे। ये व्यक्ति प्रार्थना कर रहा था, मुझसे बात करो, मुझसे बात करो। परमेश्वर ने क्या दिखाया? परमेश्वर का वचन दिखाया। यानी परमेश्वर के वचन के द्वारा परमेश्वर बात करता है। मैं आपको किस प्रकार परमेश्वर वचन के द्वारा अपने आप को प्रकट करता है, नए नियम में एक उदाहरण के द्वारा मैं आपको समझाता हूँ। लूका रचित सुसमाचार 24 अध्याय। हमें मालूम है यीशु मसीह की मृत्यु के बाद जब दो चेले इम्माउस नामक नगर से वापस वो यरूशलेम से इम्माउस की ओर लौट रहे थे, तो उनके जीवन बड़े दुख में थे, वो यीशु की मृत्यु पर बड़े दुखी थे। और जब ऐसी यात्रा वो कर रहे थे, अचानक यीशु भी उनके साथ उस यात्रा में शामिल हो गया। निकालिएगा लूका रचित सुसमाचार 24 अध्याय। और जब वो यात्रा कर रहे थे, बहुत सी बातों को वो कर रहे थे, अचानक यीशु उनके साथ शामिल हो गया, परंतु इन लोगों ने यीशु को नहीं पहचाना। और जब यीशु को नहीं पहचाना तो तेरह वचन में देखिएगा वहाँ पर क्या लिखा है, तेरह वचन पढ़िएगा।
उस दिन उसने उससे उस, उसमें से दो जनों इम्माऊस नामक एक गाँव को जा रहे थे जो यरूशलेम से कोई सात मील की दूरी पर था।
देखो, उसी दिन उनमें से दो जन इम्माउस नामक एक गाँव को जा रहे थे जो यरूशलेम से सात मील की दूरी पर था, और वे इन सब बातों पर जो हुई थी आपस में बातचीत कर रहे थे।
बात हुई थी आपस में बातचीत कर रहे थे।
और जब वे आपस में बातचीत और पूछताछ कर रहे थे तो यीशु आप पास आकर उनके साथ हो लिया, परंतु उनकी आँखें ऐसी बंद कर दी गई थी कि वे उसे पहचान नहीं सके। देखिए क्या हुआ, यीशु की मृत्यु हुई, उनका, उनको क्रूस पर चढ़ाया गया, और ये जो, जो चेले थे उस समय यरूशलेम में थे, बड़े दुखी थे, वापस यरूशलेम से अपने घर इम्माउस की ओर लौट रहे थे, और यही शायद यही बातें करते हुए जा रहे होंगे, अरे ये क्या हो गया, यीशु को मार डाला, ये सब बातें करते हुए जा रहे होंगे। अचानक यीशु खुद उनके बीच में आ गए, उनके साथ आ गए, लेकिन उन्होंने यीशु को नहीं पहचाना।
तब क्या हुआ, जब हम आगे के वचनों को, उस अध्याय को आप पूरा पढ़िएगा, 27 वचन को जब हम पढ़ते हैं, तब यीशु ने जानते हैं क्या किया? तब यीशु ने मूसा से और सब पवित्र भविष्यवक्ताओं से आरंभ करके सारे पवित्र शास्त्र में से अपने विषय में की बातों का अर्थ उन्हें समझा दिया। यानी मूसा की पुस्तकें, उत्पत्ति, निर्गमन, लय व्यवस्था, गिनती, व्यवस्था विवरण, ये पाँच पुस्तकें मूसा की पुस्तकें कहलाती हैं। पंचतंत्र, पंच ग्रंथ कहलाते हैं, पेंटियाटुक कहलाते हैं, तोरा कहलाते हैं। वहाँ से शुरू किया और उनको एक एक बातें उनको समझाना शुरू किया। किसके विषय में? अपने विषय में समझाना शुरू किया। और ये जब बातें वो समझते रहे, इन बातों को समझाते समझाते वो उनके साथ आगे बढ़ा, तो 44 वचन में देखिएगा, फिर उसने उनसे कहा, ये मेरी वे बातें हैं जो मैंने तुम्हारे साथ रहते हुए तुमसे कही थी। अवश्य है कि जितनी बातें मूसा की व्यवस्था और भविष्यद्वक्ताओं और भजनों की पुस्तकों में मेरे विषय में लिखी हैं, सब पूरी हो जाएँ। और 45 वचन में, तब उसने पवित्र शास्त्र को समझने के लिए या बूझने के लिए उनकी समझ को खोल दिया। देखिए यहाँ पर क्या आप देखते हैं, यीशु के, यीशु अपने चेलों के साथ चलना शुरू किए, चेले यीशु को पहचान नहीं पाए, यीशु के बारे में बात कर रहे थे। कितनी अजीब सी बात है, किसी व्यक्ति के बारे में आप बात कर रहे हो और व्यक्ति आपके साथ चलना शुरू कर दे और फिर भी आपको पता नहीं लगे कि ये वही व्यक्ति है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। कई बार ऐसा होता है। एक बार मैं शायद वाराणसी में था, मैं जब घूम रहा था, अचानक से एक बड़े क्रिकेटर, वो आजकल तो नहीं है, वो बहुत लंबे से, ईशांत शर्मा, वो मेरे सामने से चल कर जा रहा था और मुझे समझ में नहीं आया क्योंकि बहुत सारे लोग थे, वो भी उन, उनके साथ घूम रहा था। अचानक मैंने देखा कुछ लोग कैमरा लेकर दौड़कर उसके पास आए, उसकी फोटो खींचने लगे। तब मैंने पूछा कि भाई ये कौन है, तो मुझे तो समझ में नहीं आया। तो बोले ये ईशांत शर्मा है। और मैंने कहा ये मेरे साथ चल रहा था लेकिन मुझे पता नहीं लगा। तो प्रियो, कई बार हम यीशु को जानने की बात तो करते हैं लेकिन हम उसको पहचान नहीं पाते। तो यहाँ पर मैं क्या कहना चाहता हूँ, अगर आप यीशु को सही अर्थों में पहचानना चाहते हैं तो परमेश्वर के वचन से ही उसको आप पहचान सकते हैं। और यीशु मसीह ने उन वचनों के द्वारा मूसा से लेकर भविष्यवक्ताओं से लेकर सब जगहों की बातों को उनको बताया जो अपने बारे में थी, और कहा ये बातें पूरा होना अवश्य है। और उसके बाद उनकी आँखों को खोल दिया कि वो परमेश्वर की उन बातों को समझ सकें, और ये लोग फिर यीशु को पहचानने लगे। तो आप उस परमेश्वर को कैसे अच्छी तरह जान सकते हैं? उसके वचनों के द्वारा।
हमारे पास समय है वचन पढ़ने के लिए, जरूर समय निकालिए। अगर आपके पास किसी और चीज के लिए समय ना भी हो, लेकिन परमेश्वर के वचन को आप निश्चित रूप से पढ़िए, क्योंकि वचन जब आप पढ़ेंगे आप परमेश्वर को पहचानना प्रारंभ करेंगे, परमेश्वर की बातों को जानना प्रारंभ करेंगे और परमेश्वर से आपकी घनिष्ठता होना प्रारंभ हो जाएगी। ओके, दूसरी बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं, हम उसकी बुलाहट को पहचानें। हमारी बुलाहट क्या है? देखिए, ये जो चर्च है, जो कलीसिया है, उस शब्द का अर्थ ही है एक्लेशिया, कलीसिया, इक्लेशिया एक ग्रीक वर्ड है। इसका मतलब है बुलाए हुए लोग, किसी खास उद्देश्य को पूरा करने के लिए बुलाए गए लोग। यानी हमारी बुलाहट में एक खास उद्देश्य छुपा हुआ है। आज बहुत से राजनीतिक पार्टी के लोग जब इंकलाब जिंदाबाद करते हैं तो बहुत से लोग उनके पीछे चलना शुरू कर देते हैं, बहुत से लोग पीछे चलना शुरू कर देते हैं। फिर थोड़ी देर के बाद में लोग और भी उनके साथ जुड़ते हैं, फिर पूछते हैं भाई आप किसके पीछे जा रहे हो? बोले हम उनके पीछे जा रहे हैं। तो ये भी उनके पीछे चिल्लाना शुरू कर देते हैं, लेकिन इनको कोई अता पता नहीं है किस लिए पीछे जा रहे हैं। आपने बहुत बहुत घटनाओं को देखा होगा जहाँ पर लोगों को मालूम ही नहीं है, लेकिन फिर भी वो चले चले जा रहे हैं। एक, एक उदाहरण मैं आपको दूँ, हमारे घर के पास में एक ओवरब्रिज है, उसको 22 गोदाम का पुल बोलते हैं। एक दिन मैंने सुबह सुबह जब उधर से गुजर रहा था, बहुत भारी भीड़ उस पुल के ऊपर जमा देखी। मैंने देखा लोग गाड़ियों से उतरकर, गाड़ियों को पार कर कर, साइड में खड़ा कर कर, सड़क पर ही खड़ा कर कर लोग दौड़ रहे हैं उसकी तरफ। तो जब इतने सारे लोग दौड़ रहे थे तो मुझे भी उत्सुकता हुई कि ये क्या है, तो मैं भी वहाँ गया। मैंने भी देखा भीड़ के बीच में, फिर मैंने देखा कुछ लोग वापस भी आ रहे हैं। फिर जब मैं वहाँ गया, मैंने किसी से पूछा भाई क्या हो गया, इतनी भीड़ क्यों है, क्यों इतने लोग दौड़ रहे हैं? तो वो माथा पीट कर ऐसे करते हुए वापस लौटा, अरे कुछ नहीं भाई साहब, नीचे एक पति पत्नी में झगड़ा हो रहा है, इसलिए सब लोग देख रहे हैं उसको। मैंने कहा देखो ये क्या हो रहा है, ये आज बिना किसी उद्देश्य को, बिना पता ही नहीं है कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, लेकिन दौड़े चले जा रहे हैं, पीछे चले जा रहे हैं। लेकिन आप ध्यान रखिएगा, हमारी बुलाहट बिना उद्देश्य की बुलाहट नहीं है। हमारी आशा होप सो नहीं है, ये एश्योरेंस है होप का, एक आशा है, धन्य बुलाहट है। और वो बुलाहट भी परमेश्वर ने हमारे लिए दी है जब हमने उसको अपने जीवन में उद्धारकर्ता ग्रहण किया है। उसने हमें अनुग्रह से बुलाया, अनुग्रह हमारे जीवन में दिया, उसने पवित्र बुलाहट से हमें बुलाया। ये वचन अगर मैं आपको कहूँ, गलातियों की पुस्तक पहला अध्याय पंद्रह वचन को पढ़िए, उसके बाद दूसरा तिमोथी पहला अध्याय नौ वचन को पढ़िए। पहले गलातियों एक का पंद्रह, गलातियों की पुस्तक पहला अध्याय पंद्रह वचन।
वहाँ लिखा है, परंतु परमेश्वर की जिसने मेरी माता के गर्भ से ही मुझे ठहराया और अपने अनुग्रह से बुला लिया। तो यानी उसकी जो बुलाहट थी, ये अचानक की हुई बुलाहट नहीं थी कि मैं वहाँ से जा रहा था तो प्रभु ने देखा, अरे यार इसका हेयर स्टाइल अच्छा है, अरे चलो चलो तुम भी मेरे पीछे चलो। नो नो नो, माता के गर्भ में जब था तभी उसने मुझे ठहराया था और अनुग्रह से मुझे उसने बुलाया था। तो हमारे इस बुलाहट में अनुग्रह छुपा हुआ है। अभी देखिएगा दूसरा तिमोथी उसका पहला अध्याय उसका नौ वचन, वहाँ पर क्या लिखा है, जिसने हमारा उद्धार किया और पवित्र बुलाहट से बुलाया। यानी ये जो बुलाहट है उसमें अनुग्रह सिर्फ नहीं, इस बुलाहट में पवित्रता भी है। यानी हमें जिसने बुलाया है वो पवित्र बुलाहट है। और उसने किससे बुलाया हमें? पहला पतरस दूसरा अध्याय नौ वचन को देखिएगा। पहला पतरस उसका दूसरा अध्याय उसका नौ वचन, वहाँ पर इस प्रकार लिखा है, तुम एक चुना हुआ वंश, या पढ़िए बेटा।
पर हुआ वंश पर तुम एक चुना हुआ वंश और राज पदारी याजकों का समाज और पवित्र लोग और परमेश्वर की निज प्रजा हो, इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है उसके गुण प्र, प्रकट हो करो।
हम्म, यानी इसकी, इसकी जो बुलाहट थी वो कौन सी थी? अंधकार में जब हम थे उसने हमें ज्योति में बुलाया। यानी ये बुलाहट अंधकार से ज्योति की बुलाहट थी। और एक और पहला पतरस उसका पांचवां अध्याय उसका दस वचन अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर देखिए एक और बुलाहट के बारे में लिखा है, अब परमेश्वर जो सारे अनुग्रह का दाता है, जिसने तुम्हें मसीह में अपनी अनंत महिमा के लिए बुलाया है। यानी उसकी बुलाहट थोड़े समय की बुलाहट नहीं है, उसकी बुलाहट अनंत महिमा की बुलाहट है। तो देखिए हमारी बुलाहट बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए पौलुस वहाँ प्रार्थना कर रहा है अठारहवें वचन में कि तुम उसकी बुलाहट को पहचानो। जब आप उस यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण करते हैं तो उसने आपको बुलाया, इसलिए आपने उसको ग्रहण किया। और वो बुलाहट में क्या है? अनुग्रह उस बुलाहट में है। वो बुलाहट पवित्र है। वो बुलाहट अंधकार से उजियाले की ओर हमें लेकर आती है। उस बुलाहट में अनंत महिमा है। ये कोई व्यक्ति की बुलाहट नहीं है कि वो पहले बुलाए, चलो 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 सब मेरे पीछे आओ, हाँ कहाँ चले, चलो गाड़ी में बैठो Jaipur चलेंगे, वहाँ पर हम धरना देंगे, और सब आप आ गए Jaipur. और उसके बाद जब Jaipur में आप आ गए तो आपको उसने एक स्थान पर छोड़ा। उसके बाद आप ढूँढने लगे, अरे वो कहाँ है जिसने हमें बुलाया था? बोले वो तो दिल्ली चले गए। अब आप वहाँ Jaipur में खड़े हुए हैं, गाड़ी का भी पता नहीं क्या है। लेकिन हमारी बुलाहट उस परमेश्वर की बुलाहट है, उसमें अनंतकालीन बुलाहट उसने हमें दी है। तो पौलुस ये चाहता है कि हम उस बुलाहट को पहचाने।
उस महान बुलाहट को पहचाने। ओके, और देखिए इस बुलाहट में अनंतता भी है, अनंतता। ये जो एफेसुस नगर है, एफेसुस नगर बहुत महत्वपूर्ण नगर था। मैंने एफेसुस नगर के बारे में थोड़ी बातें पहली क्लास में बताई थी। ये कलीसिया की संस्थापना पौलुस ने एफेसुस नगर में की थी। डायना देवी का मंदिर वहाँ पर था, बहुत भव्य नगर था। लेकिन आज 2000 साल बीतने के बाद आज जानते हैं एफेसुस नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? भूगर्भ शास्त्री जो होते हैं ना, आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट, उनके लिए ये नगर बहुत महत्वपूर्ण है। कारण क्या है? ये भूगर्भ शास्त्री क्या करते हैं? ये जमीनों को खोदकर, पुराने पत्थरों को निकालकर ये ढूँढने की कोशिश करते हैं कि हमारा इतिहास कैसा रहा होगा। तो आज एफेसुस नगर आर्कोलॉजिकल डिपार्टमेंट के लिए बहुत ही विख्यात है, क्योंकि यहाँ लोग आते हैं ढूँढने के लिए कि इतिहास कैसा रहा होगा। अभी ध्यान से सुनिएगा, जो नगर अपने वैभव के लिए प्रसिद्ध था, जो नगर उस मंदिर के लिए प्रसिद्ध था, सालों के बीतने के बाद वो मंदिर भी खत्म हो गया, उनका वैभव भी खत्म हो गया, सब कुछ मिट्टी के अंदर दब गया, जो लोग थे वो भी खत्म हो गए। लेकिन उस भीड़ के बीच में से कुछ लोगों ने जिन्होंने मसीह यीशु को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण किया, उस मसीह ने उन्हें अनंत बुलाहट के लिए बुलाया, वो कभी खत्म नहीं होंगे। उनका स्थान स्वर्ग में हमेशा हमेशा के लिए स्थिर हो गया है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? आज जो कुछ आप देख रहे हैं ये सब एक दिन इतिहास बन जाएगा। बड़े-बड़े नेता इतिहास बन गए, बड़े-बड़े लीडर इतिहास बन गए, आज उनकी फोटो बच गई हैं, उनकी यादें बच गई हैं। लेकिन मैं आपको कहूँ, आपको जिसने बुलाया है वो आपको इतिहास नहीं बनाएगा, आपके भविष्य को उसने निश्चित किया है। और आपकी उस बुलाहट के अंदर अनंत काल की एक बुलाहट है जो कभी टलने वाली नहीं है। इसलिए पौलुस कहता है कि प्रियो, तुम उस बुलाहट को पहचानो, उस बुलाहट को पहचानो। तीसरी बात पौलुस कहता है, तुम उसके धन को पहचानो। उसके 18 वचन, उसके दूसरे भाग को पढ़िएगा, एफेसियों 1 उसका 18। और पवित्र लोगों में उसकी मीरास की महिमा का धन कैसा है। इनहेरिटेंस, यानी हमारे लिए जो उसने रखा है वो क्या है। देखिए, परमेश्वर हमें हमेशा भविष्य को देखने की बात करता है, भविष्य को देखकर। मसीही लोग भविष्य में जीने वाले होने चाहिए।
आप, आप जब मैं इस बात को कह रहा हूँ, यहाँ संसार में अधिकतर लोग वर्तमान में जीते हैं, है ना? हम भी वर्तमान में हैं, लेकिन अगर हम वर्तमान में जिएँगे तो हमारा जीवन वो नहीं होगा जो भविष्य में होना चाहिए। आपने सुना होगा कि ये इस व्यक्ति को बड़ा दर्शन था। क्या है इसका मतलब? यानी इसने एक दर्शन को देखा, इसने भविष्य की बातों को देखा और आज काम करना शुरू कर दिया। उदाहरण के लिए गुड़गांव में एक बहुत बड़ा बाइबल कॉलेज है, ग्रेस बाइबल कॉलेज। आप में से बहुत से लोगों ने नाम सुना होगा। ग्रेस बाइबल कॉलेज के संस्थापक थे डॉक्टर पॉल पिल्लई, है ना, पॉल अंक, पिल्लई अंकल, है ना, मैं नाम शायद सही बोल रहा हूँ उनका। तो वो बाइबल कॉलेज जब उन्होंने गुड़गांव के उस जंग, एक जंगल जैसे एक गाँव में जब खरीदा, तो लोगों ने उनको पागल कहा। उन्होंने बोला इस जंगल में आप क्या करना चाहते हो? सत्तर एकड़ जमीन उन्होंने वहाँ खरीद ली। जिन लोगों ने उन्हें पागल बोला, कुछ सालों के बाद जब ये नगर बढ़ना शुरू हुआ तो वो गुड़गांव का जो शहर है वो भी इस गाँव में मिल गया और सबने बोला देखो उनके अंदर दर्शन था, उन्होंने भविष्य की बातों को देखकर उन्होंने आज काम करना शुरू कर दिया। पौलुस क्या कह रहा है? तुम अपने उस धन को पहचानो जो भविष्य में तुम्हारे लिए रखा गया है। हम हमेशा भविष्य को देखकर आगे बढ़ने वाले होने चाहिए। देखिए न्यायियों की पुस्तक छह अध्याय उसका बारह वचन को एक बार पढ़िएगा। न्यायियों की पुस्तक छठा अध्याय उसका बारह वचन।
उसके यहोवा के दूत ने दर्शन देकर कहा, हे शूरवीर सूरमा, यहोवा तेरे संग है।
उसको, उसको जब लिखा है आपको पढ़ना पड़ेगा, ये गिदियोन के बारे में लिखा है। गिदियान, गिदियोन को परमेश्वर दर्शन देकर, दूत परमेश्वर का, का जो है दर्शन देकर कहता है, हे शूरवीर सूरमा, यहोवा तेरे संग रहे। अब आप गिदियोन के बारे में अगर आप पढ़ेंगे उस अध्याय को, पूरे इजरायली लोग मिद्यानियों के भय से कांपते हैं। मिद्यानी लोगों ने जितना परेशान इजरायलियों को किया शायद किसी और ने नहीं किया। एक मिद्यानी, एक अशूरी, ये दो साम्राज्यों ने सबसे अधिक नुकसान इजरायलियों को किया। तो ये मिद्यानी लोगों के बारे में लिखा है, वो टिड्डियों के समान आते थे, उनकी फसल को चट कर देते थे, कुछ भी नहीं बचता था। और ऐसे माहौल में खाने के लाले पड़ते थे। तब शायद ये गिदियोन नामक एक नौजवान जो मिद्यानियों से डरा हुआ था, उसे कहीं से गेहूँ की कुछ बालियाँ मिली। तो उस गेहूँ की बालियों को वो संभाल कर, छुप कर, एक दाखरस के कुंड में बैठकर गेहूँ झाड़ रहा था कि किसी न किसी तरह इस गेहूँ को बचा कर रखूँ जिससे खा पाऊँ।
डरा हुआ था, कहीं मिद्यानी मुझे देख ना ले, नहीं तो इसे भी वो मुझसे छीन के ले जाएँगे। और ऐसी परिस्थिति में स्वर्गदूत आकर कहता है, हे पराक्रमी, हे शूरवीर सूरमा। अगर मैं कल्पना करता हूँ, गिदियोन ने जब ये आवाज सुनी तो उसने आसपास देखा होगा, यार ये किसके बारे में बोल रहा है, क्योंकि उसको पता है मैं तो शूरवीर नहीं हूँ। वो कहेगा, अरे शूरवीर तो छोड़ो, मैं तो वीर भी नहीं हूँ, मैं तो डरपोक हूँ। लेकिन परमेश्वर के आत्मा उस दूत ने क्या कहा? शूरवीर सूरमा, आज तू नहीं है लेकिन कल तू होगा। क्योंकि आज आप अपने बारे में, आज के ही बारे में जानते हैं, लेकिन परमेश्वर आपके कल के बारे में भी जानता है, परसों के बारे में भी जानता है। तो पौलुस क्या कहता है? तुम उस धन को पहचानो। देखिए, ये बहुत समझने की बात है प्रियो। आज हम मसीही लोग ये कहते हैं हम कंगाल हैं, हम गरीब हैं, हमारे पास कुछ भी नहीं है। लेकिन पौलुस ये कहना चाहता है, इस संसार में तुम्हारे पास धन नहीं भी है तो तुम उस धन को कभी मत भूलो जो तुम्हारे लिए स्वर्ग में परमेश्वर ने रखा है। यानी उस भविष्य को देखकर आज अपने वर्तमान को बनाओ। गिदियोन कहेगा मैं शूरवीर नहीं हूँ, लेकिन स्वर्ग कहेगा तू शूरवीर है, मैंने तुझे शूरवीर बनाया है। हो सकता है तुझे अभी पता नहीं लग रहा, लेकिन थोड़े समय के बाद पता लगेगा। और प्रियो, उस गिदियोन को परमेश्वर ने इतना शूरवीर बनाया कि वो गिदियोन ने मिद्यानियों के वश से इजरायलियों को छुड़ा लिया। तो हम मसीही लोग भविष्य को देखकर आगे बढ़ने चाहिए, हमको भविष्य आना चाहिए। और पौलुस इसलिए प्रार्थना करता है, तुम्हारे मन की आँखें खुल जाएँ कि तुम अपने भविष्य को देखना प्रारंभ करो, उस धन को देखना प्रारंभ करो। अब यूहन्ना रचित सुसमाचार पहला अध्याय उसका बयालीस वचन को भी पढ़िएगा। यूहन्ना एक उसका बयालीस, देखिए क्या लिखा है वहाँ पर।
वह उसे ये पास लाया।
वह उस हाँ हम्म
यीशु ने उस पर दृष्टि करके कहा, तू यूहन्ना, यूहन्ना का पुत्र शमौन है, तू केफा अर्थात पतरस कहलाएगा।
शिमोन पतरस यीशु के पास जब आया तो यीशु ने उसकी ओर दृष्टि कर कर कहा कि तू यूहन्ना का पुत्र शिमोन है, तू कैफा है, यानी तू चट्टान है, और तू पतरस कहलाएगा। अभी इस पतरस के बारे में किसी को आता पता ही नहीं है। मछली पकड़ने वाला एक व्यक्ति है, रोज रात को मछली पकड़ने के लिए जाता है, मछली पकड़कर अपने परिवार का गुजारा करता है, उससे ज्यादा कुछ नहीं। लेकिन यीशु उसकी तरफ देखकर कह रहे हैं, हे शिमोन, तू पत्थर है, तू चट्टान है, तू पतरस कहलाएगा। अरे क्या बात कर रहे हो, मैं तो मछली पकड़ने वाला हूँ। शायद यीशु बोलेंगे तू अभी तुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं तेरे भविष्य को देख रहा हूँ। तू वो चट्टान होगी जिस पर मैं अपनी कलीसिया को बनाऊँगा। तू वो पतरस होगा जो एक प्रचार से तीन हजार लोगों को उद्धार में लेकर आएगा। तू वो पतरस होगा जो बहुत से चमत्कारों के कामों को करेगा। लेकिन पतरस को आज इसके बारे में कुछ नहीं पता। आप मेरी बात समझ रहे हैं? हम मसीही लोग भविष्य को देखकर आगे बढ़ने चाहिए। जब संसार के लोग अपने बीते हुए कल को, उससे अनुभवों को प्राप्त कर कर अपने वर्तमान का जब निर्माण करते हैं, लेकिन मसीही लोग अपने भविष्य को देखकर वर्तमान का निर्माण कीजिए। क्या है आपका भविष्य? पौलुस बोलेगा भविष्य क्या है आपका? उसने आपको चुन लिया है, उसने आपको स्वीकार कर लिया है, उसने आपको अपना बेटा बना लिया है और उसने आपके लिए स्वर्गीय स्थानों को रखा है। प्रियो, इस संसार में शायद जब हम रहते हैं, हमारी समस्या यह है कि हम उन चीजों को पहचान नहीं पाते जो मसीह ने हमारे लिए बनाकर रखी है, और हम यहीं पर भटक जाते हैं। जब हम धन की बात करते हैं तो हमें अपना खाली बटुआ याद आता है। जब हम उस पद की बात करते हैं तो हमें नजर आता है हमारे पास तो कोई पद ही नहीं है। आप एमएलए तो छोड़ो, मैं तो पार्षद भी नहीं हूँ, पार्षद तो छोड़ो, मैं मेरे घर में भी लीडर नहीं हूँ, तो मुझे क्या आप कौन सा स्थान देंगे प्रभु? लेकिन आपको जो स्थान प्रभु ने दिया है, देखिए, आ, मैं पत, इस पौलुस के बारे में आप दूसरा कुरिन्थी उसका छह अध्याय उसकी एक दो वचन को अगर आप पढ़ेंगे तो आपके समझ में आएगा कि पौलुस अपने बारे में इस बात को कैसे रखता है। दूसरा कुरिन्थी छह अध्याय उसके नौ से लेकर कुछ वचनों को मैं पढ़ता हूँ। अनजानों के सदृश हैं तो भी प्रसिद्ध हैं, मरते हुए के जैसे हैं तो भी देखो जीवित हैं, मार खाने वालों के सदृश हैं परंतु प्राण से मारे नहीं जाते, शोक करने वालों के समान हैं परंतु सर्वदा आनंद करते हैं। अब आगे ध्यान से सुनिएगा पौलुस क्या कह रहा है। कंगालों के जैसे हैं परंतु बहुतों को धनवान बना देते हैं। ऐसे हैं जैसे हमारे पास कुछ भी नहीं तो भी हम सब कुछ रखते हैं। आप अगर इन वचनों को समझ पाए पौलुस की ये बातें, तो शायद आपको समझ में आएगा पौलुस की आत्मिक दृष्टि को परमेश्वर ने कितना खोल दिया। पौलुस कहता है हम फक्कड़ हैं, हमारे जेब में कुछ भी नहीं, लेकिन हमें एक चीज मालूम है, जो हमारे पास आता है हम उसे भी धनवान बना देते हैं।
जब धनवान बनाते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि उसको एक लाख रुपया दे देते हैं, है ही नहीं उसके पास देने के लिए। लेकिन पौलुस कहेगा, हम उसे भी, उन्हें भी जो हमारे पास आते हैं, स्वर्ग का जो धन है, हम उनको भी हम देना शुरू कर देते हैं। उनके लिए भी हम प्रार्थना करते हैं कि उस स्वर्ग की उस महिमा को, उस धन को वो लोग भी पहचानना प्रारंभ करें।
नहीं चलता है।
मुझे सुनने वाले मेरे प्रिय भाई और बहनों, ये संसार हमारे लिए नहीं है। संसार में हम थोड़े दिन के लिए हैं। अगर यहाँ कुछ कमी है भी, आप उदास मत होइए। इस वचन पर विश्वास कीजिए। परमेश्वर ने आपके लिए अद्भुत बातों को रखा है। जो आँखों ने नहीं देखी, जो कानों ने नहीं सुनी, वो है परमेश्वर के प्रेम करने वालों के लिए उसने रखा है। तो उस बात को ध्यान में रखते हुए, भविष्य को देखते हुए आगे बढ़िए। कल मैंने फिलिपियों की पुस्तक तीन का बारह में भी यही कहा था। पौलुस क्या कहता है? मैं एक बात करता हूँ, पीछे बीती हुई बातों को छोड़कर आगे को देखकर दौड़ा चला जाता हूँ, क्योंकि पीछे अगर मैं देखूँगा तो आगे की तरफ़ दौड़ नहीं पाऊँगा, अगर आज देखूँगा तो भी आगे की तरफ़ दौड़ नहीं पाऊँगा, लेकिन मैं आगे देखता हूँ। आप आगे देखते हैं? जानते हैं आगे क्या है? आगे एक ऐसा दिन आएगा जब मसीह बादलों पर हमें लेने के लिए आएगा। आगे एक ऐसा दिन आएगा कि हम इस संसार के दुखों से छोड़कर हम उस स्वर्ग में उसके साथ उठा लिए जाएँगे। और शायद ये गाना उसके लिए अच्छा है, दुख जो हमारे यहाँ ना होंगे फिर वहाँ, ओ हो दुख जो हमारे यहाँ ना होंगे फिर वहाँ, सारे दुखों का अंत होगा, सारे दुखों का अंत होगा, दुख के ये आँसू यीशु पूछेगा, सिय्योन देश हमारा है देश, रहते हैं हम परदेश, जाएँगे हम अपने देश। आपको विश्वास है? भारत हमारा देश है, हम भारत के नागरिक हैं, इसमें कोई शक नहीं, और हमें गर्व है इस बात पर कि हम भारत के नागरिक हैं। लेकिन आपको बात में भी होना चाहिए कि आप स्वर्ग के नागरिक भी हैं। प्रेज द लॉर्ड. देखिए, अमेरिका का एक नागरिक होना आज बहुत बड़ी बात है। जैसे एक समय रोम की नागरिकता बहुत बड़ी बात होती थी, जब पौलुस को पकड़कर कारागृह में डाल दिया और उसको जब डंडे मारे, बाद में जब पौलुस ने कहा मैं रोमी नागरिक हूँ, तो वहाँ का हवालदार, वहाँ का चौकीदार, वहाँ का दरोगा सब घबरा गए और पूछा तुम रोमी नागरिक है? हमने तो पैसा देकर ये नागरिकता खरीदी थी, लेकिन तुम तो जन्म से नागरिक हो। यानी रोम का नागरिक होना महत्वपूर्ण है, अमेरिका का नागरिक होना महत्वपूर्ण है, लेकिन आप कल्पना कीजिए राजाओं के राजा, स्वर्गों के स्वर्ग का नागरिक होना कितना महत्वपूर्ण है। अगर आप में से किसी ने वो नागरिकता नहीं ली है तो अप्लाई कर दीजिए, फॉर्म भर दीजिए, उद्धार पाइए, यीशु को अपने जीवन में ग्रहण कीजिए, बपतिस्मा लीजिए, उस स्वर्ग की नागरिकता को हासिल कीजिए। Praise the Lord. सो पौलुस की पत्रियाँ, पौलुस की बातें हमें उस भविष्य को देखने के लिए प्रेरित करती हैं। इसलिए स्वयं पौलुस क्या कहता है, जब से मैंने इस सच्चाई को जाना है, मुझे इस संसार का धन कूड़ा करकट नजर आया है। कूड़ा करकट, ये, ये बड़ा अच्छे से समझ में आएगा। एक जब आप साड़ी खरीद कर लाते हैं या कोई सूट खरीद कर लाते हैं, आपको बहुत अच्छा लगता है। थोड़े समय आप पहनते हैं, उसके बाद वो पुराना हो जाता है। फिर उसके बाद जब आप नया खरीद लेते हैं तो पुराने वाले का क्या करते हैं आप, वो अच्छा लगता है आपको? आपको वो बुरा लगने लगता है, क्योंकि अब नया आ गया है। पौलुस क्या कहता है, जब मैंने उस सच्चाई को जाना, क्योंकि पौलुस अपने बारे में कहेगा फिलिपियों की पुस्तक तीसरे अध्याय में, जो बातें मेरे लाभ की थी मैंने उन्हें हानि समझ लिया। और पौलुस को लाभ की बातें कहने के लिए बहुत कुछ था। पौलुस कहेगा मैं इब्रानियों में इब्रानी हूँ, यहूदियों में यहूदी हूँ, मैं बिन्यामीन गोत्र का हूँ, आठवें दिन मेरा खतना हुआ है, मैं फरीसियों के समान जेलस रखता हूँ अपने धर्म के लिए और उस सच्चाई को मैं अच्छी तरह से पालन करता हूँ। लेकिन जब मैंने ये देखा कि वास्तविक सच्चाई वो नहीं है जिस पर मैं चल रहा था, मैंने उन सब बातों को हानि समझ लिया, कूड़ा करकट समझ लिया। Praise the Lord. आज जो कुछ आप इस संसार में देख रहे हैं, ये सब एक दिन आपको कूड़ा करकट लगेगा। आज जिसके पीछे आप भाग रहे हैं वो कूड़ा करकट लगेगा। लेकिन ये प्रकाशन मनुष्य नहीं दे सकता, ये प्रकाशन हमें मिलना चाहिए। इसलिए पौलुस प्रार्थना करता है, तुम्हारे मन की आँखें ज्योतिर्मय हो जाएँ। क्योंकि जब तक मन की आँखें ज्योतिर्मय नहीं होंगी, हम इन आँखों से यही का पर्स देखते रहेंगे, यही का धन देखते रहेंगे, यही का बातें देखते रहेंगे। लेकिन जब आत्मिक आँखें प्रज्वलित होंगी, ज्योतिर्मय होंगी, हम उस धन को पहचानेंगे जो मसीह ने हमारे लिए रखा है। दो तीन वचनों को आप नोट कर लीजिए, हम कैसे भविष्य में चलने वाले हैं। यूहन्ना की इंजील उसका सत्रह अध्याय उसका चौबीस वचन। यूहन्ना सत्रह उसका चौबीस।
हे पिता, मैं चाहता, हाँ, पढ़िए पढ़िए बेटा।
मैं चाहता हूँ जिन्हें तूने मुझे दिया है, जहाँ मैं हूँ वहाँ वे भी मेरे साथ हो, कि वे मेरी उस महिमा को देखें जो तूने मुझे दी है, क्योंकि तूने जगत की उत्पत्ति से पहले मुझसे प्रेम रखा।
हम्म। देखिए यीशु प्रार्थना कर रहे हैं, यूहन्ना सत्रह, यूहन्ना सत्रह यीशु की महायाजकीय प्रार्थना है। और वो क्या प्रार्थना कर रहा है? हे पिता, मैं चाहता हूँ जिन्हें तूने मुझे दिया है, जहाँ मैं हूँ वहाँ वे भी मेरे साथ रहें। फ्यूचर, फ्यूचर, भविष्य की बात। और मेरी उस महिमा को देखें जो तूने मुझे दी है। यीशु मसीह अपने तीन चेलों को, पतरस, याकूब और यूहन्ना को लेकर रूपांतरण के पर्वत पर चले गए। मत्ती रचित सुसमाचार सत्रहवें अध्याय में आप पढ़ सकते हैं। और उस पर्वत पर जब पहुँचे, यीशु का चेहरा बदल गया और चेलों ने देखा कि उसकी महिमा कितनी बड़ी है। एक छोटा सा ग्लिम्स है ना, एक ट्रेलर यीशु ने उनको वहाँ पर दिखाया। और जब ट्रेलर पतरस ने देखा, पतरस को लगा ये तो पूरी फिल्म ही है। पतरस ने बोला, अरे यीशु जी, हम तो यहीं पर तंबू बना लेते हैं, हम यहीं रहेंगे, अब हम जाएँगे नहीं कहीं। लेकिन यीशु शायद कहेंगे, पतरस, ये तो एक नमूना तुमने दिखाया मैंने, लेकिन इसी महिमा में तुम हमेशा हमेशा मेरे साथ रहोगे। प्रियो, हमारे लिए एक उत्तम महिमा, एक उत्तम स्थान उसने तैयार किया है। दूसरा थिस्सलुनीकियों की पुस्तक, उसका पहला अध्याय, उसके दस वचन को जब हम पढ़ते हैं, वहाँ पर देखिए क्या लिखा है। यह उस दिन होगा जब वह अपने पवित्र लोगों को, लोगों में महिमा पाने और सब विश्वास करने वालों में आश्चर्य का कारण होने को आएगा, क्योंकि तुमने हमारी गवाही की प्रतीति की है। एक दिन आ रहा है, उस वो दिन, उस दिन का इंतजार कीजिए जब वह अपने पवित्र लोगों में महिमा पाने और सब विश्वास करने वालों में आश्चर्य का कारण होने के लिए आएगा। उस दिन का इंतजार कीजिए प्रियो, वो दिन हमारे लिए महत्वपूर्ण है। और पौलुस कोलोसियों तीन के दस में भी, कोलोसियों तीन के चार में देखिए क्या कहता है, तीसरा अध्याय उसका चौथा वचन, जब मसीह जो हमारा जीवन है प्रकट होगा, तब तुम भी उसके साथ महिमा सहित प्रकट किए जाओगे। यानी आज अगर आपको इस संसार में कोई महिमा, कोई पद, कोई प्रतिष्ठा अगर नहीं भी दे रहा है, आप उस प्रभु को थाम कर रखिए, अपने विश्वास को पकड़ कर रखिए, विश्वास से गिर मत जाइए, कमजोर मत हो जाइए, क्योंकि एक दिन आएगा जब हमारा मसीह प्रकट होगा और तब हम उसके साथ उसी महिमा में होंगे। और ये सारे वचन भविष्य ओरिएंटेड हैं, फ्यूचर ओरिएंटेड हैं। तो पौलुस कहता है तुम उसके धन को पहचानो, भविष्य को देखकर उसके धन को पहचानो। और चौथी बात उस प्रार्थना में पौलुस कहता है तुम उसकी सामर्थ को पहचानो, सामर्थ को पहचानो। उस सामर्थ के बारे में कहने के लिए बहुत बातें हैं, लेकिन मैं थोड़ी सी बात कहकर मैं आगे बढ़ूँगा। अगर यीशु मसीह की कालवरी के क्रूस की मृत्यु मानव जाति के प्रति उसके सर्वोत्तम प्रेम का प्रकटीकरण अगर था, मेरे शब्द को ध्यान से सुनिएगा, अगर यीशु मसीह के क्रूस की मृत्यु मानव जाति के प्रति परमेश्वर के प्रेम का सर्वोच्च प्रकटीकरण अगर था, तो यीशु मसीह का पुनरुत्थान उस परमेश्वर की सर्वोच्च सामर्थ का प्रकटीकरण था। यानी अगर यीशु मसीह की मृत्यु मानव जाति से उस परमेश्वर के प्रेम को दिखाने का सबसे बड़ा एक, एक तरीका अगर था, तो पवित्र आत्मा की जो सामर्थ है उसका सर्वोच्च प्रकटीकरण यीशु मसीह का पुनरुत्थान होना था। और उस सामर्थ के लिए पौलुस कहता है तुम उस सामर्थ को पहचानो। अपने बारे में पौलुस कहेगा इन मिट्टी के बर्तनों में उसने असीम सामर्थ को भर कर रखा है। पवित्र आत्मा के बारे में कहा गया है। पौलुस कहता है तुम्हारी मन की आँखें प्रज्वलित हो जाएँ कि तुम उस सामर्थ को पहचान सको। क्या आपने मसीह की सामर्थ को पहचाना है? क्या है मसीह की सामर्थ? किसी से पूछो पवित्र आत्मा क्या है तो बोलेंगे बहुत अच्छी तरह आराधना करना पवित्र आत्मा है। जब मैं चर्च जाता हूँ तो बहुत जोर जोर से ताली बजाता हूँ, पास्टर साहब मैंने पवित्र आत्मा पाया है। लेकिन मैं आपको कहूँ पवित्र आत्मा मरे हुओं को जिंदा करने की सामर्थ्य रखती है। हम मानसिक दृष्टिकोण से कई बार उस सामर्थ को पहचान नहीं पाते, लेकिन पौलुस कहता है तुम उस सामर्थ को पहचानो। ये सामर्थ क्या है? ये सामर्थ के बारे में बहुत कुछ बोलने का है, लेकिन छोटा सा एक उदाहरण मैं दूँ। पतरस को देखिए, पतरस एक रात जब खड़ा था, एक छोटी सी लड़की पतरस के पास आकर बोलती है, अरे तुम भी मसीह के साथ थे? पतरस कहता नहीं नहीं नहीं, मैं मसीह के साथ नहीं था, मैं तो जानता भी नहीं हूँ उसको।
डरा हुआ पतरस, भयभीत पतरस, एक रात में तीन बार उसने यीशु का इनकार किया, लेकिन पेंतिकोस्त के दिन वो पवित्र आत्मा उसके ऊपर उतरा। और जब पवित्र आत्मा उसके ऊपर उतरा, आप देखिएगा उसका चेहरा नहीं बदला, उसके शरीर नहीं बदला, लेकिन उसकी आत्मिक स्तर इतना बदल गया कि उसका डर दूर हो गया, उसका भय दूर हो गया, और जो छुप रहा था अब सबके सामने आकर उसने प्रचार करना प्रारंभ किया कि जिसको तुमने मारा है वो मसीह था, वो प्रभु था और मैं उसका चेला हूँ। और उसके बाद जो इन्होंने किया वो शायद एक इतिहास था, इतिहास। उस डुनामिस सामर्थ को क्या आपने पाया है? क्या आपने पहचाना है? उस सामर्थ को पहचानिए। मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ उस सामर्थ के बारे में। आप में से कितने लोगों को हिरोशिमा और नागासाकी मालूम है? हिरोशिमा और नागासाकी दो नगर थे जापान के जो बहुत विख्यात हैं, अच्छे कामों के लिए नहीं, क्योंकि अमेरिका ने वहाँ पर परमाणु हथियार गिराए थे, एटम बॉम्ब, डायनामाइट। ये जो पवित्र आत्मा के लिए जो मूल शब्द इस्तेमाल किया गया है वो है डुनामिस, एक ग्रीक वर्ड है डुनामिस, और इसी डुनामिस से डायनामाइट शब्द बना है, डायनामाइट जो बम के बारे में हम बोलते हैं। देखिएगा, जब हिरोशिमा और नागासाकी में वो बम डाला, यानी जब डायनामाइट डाला, तो लाखों लोग मर गए। इतना भारी नुकसान हुआ कि उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। और उतने मरे सिर्फ नहीं, वैज्ञानिकों ने पाया कि उसका जो विकिरण थे, उसके जो रेडिएशंस थे, इतने अधिक थे कि सालों तक वहाँ पर बच्चे अपंग पैदा होते थे। वहाँ की कृषि खत्म हो गई, यानी जैविक प्रक्रिया को भी उस रेडिएशन ने खत्म कर दिया। लेकिन अब वैज्ञानिक ये कह रहे हैं 80-90 साल के बीतने के बाद कि अब वो विकिरण का जो रेडिएशन का असर है धीरे-धीरे कम हो रहा है। और वो कहते हैं कि करीब 10 साल के बाद जापान पूरी तौर से उस रेडिएशन से मुक्त हो जाएगा। यानी वो जो डायनामाइट गिरा था, वो बॉम्ब गिरा था, उस बॉम्ब की जो विकिरण थे, जो रेडिएशंस थे, जो बुरे प्रभाव थे, उससे जापान पूरी तौर से छूट जाएगा। मनुष्य का बनाया हुआ डायनामाइट। अभी आप ध्यान से सुनिएगा, परमेश्वर ने जो डायनामाइट 120 लोगों के ऊपर गिराया था, प्रेरितों की पुस्तक दूसरे अध्याय में, 120 लोग जब प्रार्थना कर रहे थे पेंतिकोस्त के दिन, एक डुनामिस उनके ऊपर उतरा, यानी वही डायनामाइट।
और मैं कहूँ उनके चिथड़े उड़ गए उसके बाद, वो तितर बितर हो गए उस डायनामाइट के बाद। और उसका प्रभाव आप देखिए, जब नागासाकी हिरोशिमा में गिरा, हजारों लोग मर गए, लेकिन जब 120 लोगों के ऊपर गिरा तो 3000 मरे हुए लोग जिंदा हो गए। और जिंदा सिर्फ नहीं, आप देखिएगा, वैज्ञानिक कहते हैं 100 साल में जापान पूरी तौर से उसके उस प्रकरण से, उस उसके विरोध से पूरी तौर से छूट जाएगा। लेकिन आप देखिए, परमेश्वर का जो डुनामिस था वो 100 साल पहले नहीं, दो साल, दो सौ साल पहले नहीं, आज से करीब 2000 साल पहले यरूशलेम में गिरा। और उसका प्रभाव 2000 साल के बाद भी कम होना तो छोड़ो, वो बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। और आज भी उसके प्रभाव को जब लोग अनुभव करते हैं, उसकी सामर्थ्य से भरकर बड़े-बड़े चमत्कारों को अपने जीवन में महसूस करते हैं। पौलुस कहता है, उस सामर्थ्य को पहचानो। प्रियो, आपने उस सामर्थ्य को पहचाना है क्या? आपने उस पवित्र आत्मा को अपने जीवन में हासिल किया है? नहीं किया है तो प्रार्थना करना प्रारंभ कीजिए। उस पौलुस की इस प्रार्थना में बोलिए, प्रभु मुझे उस सामर्थ्य को पाना है, मुझे उस सामर्थ्य को अच्छी तरह से पहचानना है। वो उस पवित्र आत्मा की उस सामर्थ्य को मेरे जीवन में दीजिए। उस सामर्थ्य को पहचानिए। ये वो सामर्थ्य है जिसको लेकर जब पतरस चल रहा था, एक मंदिर के सामने जब पहुँचा, एक लंगड़ा भिखारी उसको देखकर बोलता है, मुझे थोड़ी सी भीख दे दो। पतरस ने बोला, सोना और चांदी मेरे पास नहीं है। शायद इस भिखारी ने माथा पीट लिया होगा, यार ये भी हमारे जैसे हैं, इससे क्या मांगो। लेकिन अगला शब्द जब पतरस ने कहा, वो उसने कभी नहीं सुना था। पतरस ने ये नहीं कहा कि मेरे पास कुछ भी नहीं है। पतरस ने कहा सोना और चांदी नहीं है। लेकिन फिर उसने कहा, जो मेरे पास है वो तुम्हें देता हूँ, यीशु के नाम से खड़ा हो जा। आप देखना, यीशु के नाम से जब बोला खड़ा हो जा, वो व्यक्ति उसी समय खड़ा हो गया। प्रियो, आज संसार हमें मसीह के विश्वासियों को बड़े आतुरता से देख रहे हैं, हमारे पास क्या है उनको देने के लिए। मैं आपसे पूछता हूँ, पतरस ने जो कहा, क्या वो हमारे पास है क्या? वो आत्मा का अभिषेक हमारे जीवन में है क्या? अगर नहीं है तो पाइए, प्राप्त कीजिए, उस सामर्थ को पहचानिए। Praise the Lord. तो चार बातों के लिए पौलुस ने प्रार्थना किया। आप इन चार बातों को नहीं भूलेंगे, मुझे विश्वास है। पहली बात, पौलुस ने प्रार्थना किया, तुम परमेश्वर को पहचानो। परमेश्वर को जानना और गहराई से जानने में बहुत फर्क है। दूसरी बात, पौलुस ने प्रार्थना किया, उसकी बुलाहट को पहचानो। उसकी बुलाहट होप सो नहीं है, ऐसा भी हो सकता है वो नहीं है, निश्चितता है। उसकी बुलाहट में अनंतता है, उसकी बुलाहट में अनुग्रह है, उसकी बुलाहट में प्रेम है।
और पौलुस ने कहा उसके धन को पहचानो, भविष्य को देखकर आगे बढ़िए, भविष्य को देखकर। और पौलुस ने प्रार्थना किया, उसकी सामर्थ को पहचानो, उसकी सामर्थ को पहचानिए प्रियो। एक प्रार्थना खत्म हो गया, अब दूसरी प्रार्थना हम तीसरे अध्याय में देखते हैं, चौदह से लेकर कुछ वचनों को जब हम पढ़ते हैं। मेरे पास समय बिल्कुल नहीं है, इसलिए मैं तुरंत उस प्रार्थना को सिर्फ बोलकर आगे बढ़ूँगा, क्योंकि इस प्रार्थना में भी पौलुस आत्मिक बातों के विषय में प्रार्थना करता है। देखिए, भौतिक बातों के बारे में प्रार्थना करने में कोई बुराई नहीं है, हम प्रार्थना करना चाहिए, लेकिन अगर हमारी प्रार्थनाएँ सिर्फ और सिर्फ भौतिक बातों के लिए ही है, तब उसमें समस्या है। आत्मिक विषयों के लिए भी प्रार्थना कीजिए। कई बार जब हम विश्वासियों की प्रार्थना को सुनते हैं तो ऐसा प्रतीत होता है जैसे राशन की दुकान पर लिस्ट पढ़ रहे हों। देखा है ना आपने, राशन की दुकान में लिस्ट कैसे पढ़ते हैं? आटा दस किलो, चीनी पाँच किलो, दाल दो किलो, नमक एक पैकेट, हरी हरा धनिया इतना, मीठा धनिया इतना, पता नहीं क्या क्या लिस्ट पढ़ते हैं ना हम लोग। शायद कई बार हम प्रार्थना भी ऐसे ही करते हैं। और लिस्ट जब पूरी हो जाती है, हम दुकानदार को बोलते हैं ओके हो गया पूरा। हम भी जब हमारी लिस्ट पूरी हो जाती है, हम बोलते हैं यीशु के नाम से आमीन। लेकिन प्रियो, क्या आत्मिक बातों के बारे में हम प्रार्थना करते हैं? पौलुस की प्रार्थना देखिए, तुम परमेश्वर को जानो, उसकी बुलाहट को जानो, उसकी धन को जानो, उसकी उस महान योज सामर्थ को पहचानो। और चौदहवें वचन से लेकर उन्नीस वचन तक को आप पढ़ लीजिए, मैं जल्दी से बोलकर समाप्त करूँगा। एफेसियों तीन उसका चौदह से उन्नीस, मैं आपको असाइनमेंट दे रहा हूँ, ये वचन आप बाद में पढ़िएगा। एफेसियों तीन उसका चौदह से लेकर उन्नीस तक वचन मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। मैं इसी कारण उस पिता के सामने घुटने टेकता हूँ, जिससे स्वर्ग और पृथ्वी पर हर एक घराने का नाम रखा गया है, कि वह अपनी महिमा के धन के अनुसार तुम्हें यह दान दे कि तुम उसके आत्मा से अपने भीतरी मनुष्यत्व में सामर्थ पाकर बलवंत होते जाओ और विश्वास के द्वारा मसीह तुम्हारे हृदय में बसे और तुम प्रेम में जड़ पकड़कर और नेव डालकर सब पवित्र लोगों के साथ भली भांति समझने की शक्ति पाओ कि उसकी चौड़ाई और लंबाई और गहराई और ऊंचाई कितनी है, और मसीह के उस प्रेम को जान सको जो ज्ञान से परे है, कि तुम परमेश्वर की सारी भरपूरी तक परिपूर्ण हो जाओ।
यह पौलुस की दूसरी बड़ी प्रार्थना है जो एफेसियों तीसरे अध्याय चौदह से लेकर उन्नीस तक वचनों में हमने पढ़ा है। तो मैं इस प्रार्थना की चार बातें मैं आपको आज बता रहा हूँ। अगर प्रभु ने मौका दिया तो फिर कभी इस प्रार्थना को मैं विस्तार के साथ आपके साथ रखूँगा। इस प्रार्थना में भी पौलुस चार बातों के लिए प्रार्थना करता है। पहली प्रार्थना सोलहवें वचन में, उसकी आत्मा में सामर्थ पाकर भीतरी मनुष्यत्व में बलवंत हो जाओ। महिमा के धन के अनुसार तुम्हें यह दान दे कि तुम उसकी आत्मा से अपने भीतरी मनुष्यत्व में सामर्थ पाकर बलवंत हो जाओ। यानी पौलुस ये प्रार्थना कर रहा है कि हमारा भीतरी मनुष्यत्व बलवंत हो जाए। भीतरी मनुष्यत्व जो हमारी आत्मा है वो बलवंत हो जाए। अगर आपकी आत्मा बलवंत हो जाएगी तो अगली बात पौलुस सत्रहवें वचन में क्या कहता है? पौलुस की सत्रहवें वचन में उस प्रार्थना का दूसरा भाग, जब हमारा भीतरी मनुष्यत्व बलवंत हो जाएगा तब मसीह हमारे हृदय में बसेगा और हम उसके प्रेम में जड़ पकड़कर और नेव डालकर सब पवित्र लोगों के साथ भली भांति समझने की शक्ति को पाएँगे। यानी भीतरी मनुष्यत्व जब आत्मा की सामर्थ्य से बलवंत होगा तब अगला कदम हम उसके, उसमें जड़ पकड़ेंगे, नींव डालेंगे, मसीह हमारे हृदय में बसेगा। अगर मसीह किसी के हृदय में बसेगा, अगर वो उसके प्रेम में जड़ पकड़ेंगे और नेव डालेंगे, तो फिर जानते हैं क्या होगा? वो उसके प्रेम की लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई और गहराई कितनी है उसको जानकर उसमें वो स्थिर रहेंगे, उसको कभी छोड़ेंगे नहीं। और जब उसमें स्थिर रहेंगे, जब भीतरी मनुष्य तो बलवंत हो जाएगा, जब हम उसमें जड़ पकड़ेंगे, जब हम उसके प्रेम को हम महसूस करेंगे, पूरी तौर से उसको समझ लेंगे, तो जानते क्या होगा? चौथी बात पौलुस उन्नीस वचन में कहता है, वो व्यक्ति परमेश्वर की सारी भरपूरी तक परिपूर्ण हो जाएगा। द फुलनेस ऑफ गॉड, यानी फुलनेस ऑफ गॉड जो परमेश्वर हमसे चाहता है, हम उस स्वरूप में हम होना शुरू हो जाएँगे। दूसरा कुरिन्थी तीन के अठारह को जब हम पढ़ते हैं, वहाँ पर लिखा है, अतः हम सबके उघाड़े चेहरों से जब परमेश्वर का तेज प्रकट होगा तो हम भी उसी अंश में जो, उसी रूप में जो आत्मा है, अंश अंश कर कर बदलते चले जाएँगे।
यानी हम अंश अंश कर कर तीन का अठारह बदलते चले जाएँगे। उस वचन को आप देख लीजिएगा। यानी एक दिन आएगा कि प्रभु हमें अपने समान बनाएगा। और पौलुस की जो दूसरी प्रार्थना उसी के संदर्भ में है। क्या है पहली बात? भीतरी मनुष्यत्व बलवंत होना। दूसरी बात, उसके गहरे वचनों की सच्चाई में उतरना। तीसरी बात, उसके प्रेम को थामे रखना। चौथी बात, उसमें भरपूर हो जाना, उसमें परिपूर्ण हो जाना। तो पौलुस की दूसरी प्रार्थना हम फिर कभी विस्तार से सीखेंगे, लेकिन आप प्रार्थना कीजिए कि प्रभु आपकी आत्मा से मेरा भीतरी मनुष्यत्व बलवंत हो जाए। और जब भीतरी मनुष्यत्व बलवंत हो जाएगा, मैं आपके रहस्यों को आप में जड़ पकड़ना प्रारंभ करूँगा। कारण क्या है, आज लोग जड़ क्यों नहीं पकड़ते? क्योंकि उनका भीतरी मनुष्यत्व बलवंत नहीं है। बाहरी मनुष्यत्व तो बहुत बलवंत होगा, लेकिन भीतरी मनुष्यत्व बलवंत नहीं है। इसलिए पौलुस कहता है, मेरा बाहरी रूप चाहे नाश होता भी जाए, लेकिन मेरा भीतरी मनुष्यत्व बल पर बल पाता जाता है। कैसे होगा भीतरी मनुष्यत्व बलवंत? उसी वचन में लिखा है, उसकी आत्मा से। उसकी आत्मा को जब आप पाएँगे, आपका भीतरी मनुष्यत्व बल पर बल पाता जाएगा। सुबह जब चाय नहीं मिलती, आपको गुस्सा आने लगता है। नाश्ता अगर नहीं मिला, फिर तो झगड़ा हो जाता है। और गलती से लंच भी नहीं दिया तो समझ लो सब कुछ खत्म हो गया। क्योंकि खाने के लिए हम बहुत तत्पर हैं। ये खाना हमारे बाहरी मनुष्य को बढ़ाता है, लेकिन आत्मा को जब आप पिएँगे, आपके भीतरी मनुष्यत्व को बलवंत करेगा। इसलिए पहला कुरिन्थी चौदह के दो में लिखा है, जब तुम अन्य भाषाओं में बात करते हो तो तुम मनुष्यों से नहीं, परमेश्वर से बात करते हो। और पौलुस कहता है, जो अन्य भाषा में बात करता है वो अपनी आत्मिक उन्नति करता है। फिर उसी अध्याय के अंतिम भागों में पौलुस कहता है, मैं घमंड करता हूँ इस बात में कि मैं तुम सब में सबसे अधिक अन्य भाषा में बात करता हूँ। प्रियो, उस प्रभु से बात कीजिए, आपका भीतरी मनुष्य बलवंत होगा। और जब भीतरी मनुष्य बलवंत होगा, मसीह आपके हृदय में बसेगा। ये सब बातों को बहुत विस्तार में बताने की आवश्यकता है। और जब मसीह आपके हृदय में बसेगा, तुम उसमें जड़ पकड़ोगे, तब जानते क्या होगा? तुम उसके प्रेम को फिर कभी छोड़ोगे नहीं, उसमें बने रहोगे। और जब तुम उसके प्रेम में बने रहोगे तो धीरे धीरे तुम मसीह की भरपूरी तक परिपूर्ण होते चले जाओगे। Praise the Lord, the fullness of God. इसके लिए हम प्रार्थना करें कि प्रभु हमारे भीतरी मनुष्यत्व को बलवंत कर, हमें आपके रहस्यों में गहरे में समझने के लिए मदद कर, आपके प्रेम को थामे रखने के लिए हमें सहायता कर, और हमें आपकी भरपूरी में हमें लेकर आ। प्रेज द लॉर्ड. सो प्रभु हमें सहायता करे इन वचनों को समझने में, इन वचनों की सच्चाई को अपने व्यवहारिक जीवन में हासिल करने में। जो तीन दिन आपने सीखा है वो आपके जीवन में एक आशीष का कारण बने, मेरी प्रार्थना है। Thank you very much Pastor Sunny and Pastor Baiju Abraham.
इस अच्छे समय के लिए मैं प्रभु को धन्यवाद देता हूँ। आप सबके साथ तीन दिन बिताना मेरे लिए बहुत आशीष का कारण बना। प्रभु ने चाहा तो हम फिर मिलेंगे, अगर यहाँ नहीं तो आसमान में तो जरूर मिलेंगे। God bless you. Praise the Lord.
परमेश्वर का प्रेम।